Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थर्ड से स्टार्ट करेंगे अब हम। क्या कहता है, divide the numbers four into two positive numbers. क्या कहता है, हमें डिवाइड करना है नंबर फोर को दो पार्ट में डिवाइड करना है, पॉजिटिव नंबर होने चाहिए इंटू टू पॉजिटिव। देखिए एक एक बात को नोट करना है अपने को कि क्या बोल रहा है क्वेश्चन में। नंबर्स सच दैट इस प्रकार करना है कि सम जो है किनका, sum of the squares of one and cube of the other, वो क्या हो, minimum हो। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप जरूर देखें, फॉर्मूले नोट करें और फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन भी जरूर आप देख के आए ताकि आपका बेस क्लियर हो। और उससे पहले भी आपको local maxima, local minima, absolute maxima, absolute minima जरूर देखना है। ठीक है, फिर आपको कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखिए अब क्वेश्चन देखते हैं हम। तो चार को डिवाइड करना है तो हमने लेट कर लिया कि वन पार्ट जो है अपना कितना है, वन पार्ट हमने ले लिया कि x है, हमने लेट कर लिया। तो अदर पार्ट जो है वो क्या हो जाएगा आपका, अदर पार्ट ये हो जाएगा फोर माइनस एक्स। ठीक है, क्लियर है भाई। ये एक्सरसाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे छह नंबर का क्वेश्चन आना ही आना है, चाहे आप सीबीएसई बोर्ड से हो, एचबीएससी से हो या कोई अदर बोर्ड है आपका। काफी इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है ये। अब यहाँ पे देखें है कुछ भी नहीं, अगर आप क्वेश्चंस को थ्योरेटिकली क्या लिखा है और क्या अपने को करना है ये अगर आपको समझ आ रहा है तो कुछ भी नहीं है। अब यहाँ पे आगे देखते हैं भाई, यहाँ क्या कहता है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की अब हम बात करते हैं, क्या कंडीशन है इसके अंदर। देखो चार को डिवाइड करना था हमने, दो पॉजिटिव नंबर होने चाहिए सच दैट, और क्या कंडीशन है कि सम जो है किनका, sum of the squares of one, square का सम, एक का स्क्वायर, देखो क्या कहता है, sum of the squares of one, square of one and the cube of the other, cube of the other, यानी कि ये देखो क्यूब ऑफ द अदर, मैंने क्या किया, सम की बात कर रहा है, सम, इसको मान लो मैं एस से डिनोट कर लेता हूं, ठीक है, such that sum of the squares, sum of the squares of one, मान लिया इसका स्क्वायर और cube of the other, cube of the other का सम, सम कर दिया ना मैंने, देखो ठीक है, और इसको पूरे को एस से डिनोट कर लिया। वो क्या करना है अपने को, minimum करना है, minimum है ना। ये कहने का मतलब क्या है कि हमें चार को इस प्रकार डिवाइड करना है कि इनके इसके स्क्वायर का, एक के स्क्वायर का और दूसरे के क्यूब का सम क्या आएगा, minimum आएगा। इस प्रकार आपको डिवाइड करना है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे किसको minimum करना है, यहाँ सम एस को, इसको, तो हम इसको आगे आगे क्या करेंगे, प्रोसीड करेंगे। अब किसके रिस्पेक्ट में, अब इसको करेंगे आगे प्रोसीड, तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एक्स, मतलब वेरिएबल के रिस्पेक्ट में अपने को डिफरेंशिएट करना होता है। या एक ही वेरिएबल एक्स तो एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे, अगर दो वेरिएबल होते तो हम उनको एक वेरिएबल में बना लेते, उसके बाद डिफरेंशिएट करते, ठीक है। पूरी एक्सरसाइज में यही चलने वाला है। अब यहाँ पे एक्स के x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, फिर क्या करेंगे, इसको जीरो के इक्वल रखेंगे, है ना, x की वैल्यूज निकालेंगे, जैसे आप क्रिटिकल वैल्यूज निकालते थे तो वैसे यहाँ पे करेंगे। तो टू एक्स प्लस यहाँ पे थ्री आगे आ जाएगा, फोर माइनस एक्स यहाँ स्क्वायर बच जाएगा, और अंदर का करेंगे तो फोर का जीरो और इसका माइनस वन आ जाएगा। तो यहां से क्या आ गया आपका two x minus three into four minus x का होल स्क्वायर। अब इसको खोल लें भाई, खोलना तो पड़ेगा ही, हमें वैल्यू निकालनी है ना आगे चल के। तो माइनस थ्री ये इसका होल स्क्वायर खोल लें तो चार का स्क्वायर सोलह, a square plus b square minus दो ए बी, तो माइनस एट एक्स हो गया। क्लियर है। अब यहां से तीन से मल्टीप्लाई कर दो, two x minus forty eight minus three x square और माइनस माइनस प्लस आठ तीन चौबीस एक्स। क्लियर भाई। अब यहाँ क्या बन गया, ये minus three x square minus के थ्री एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे चौबीस और दो छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स एक्स और माइनस फोर्टी एट। क्लियर भाई। अब फॉर Maxima और Minima के लिए अगर हम बात करें, फॉर Maxima और Minima के लिए, फॉर Maxima और Minima के लिए, Maxima और Minima, देखो इसके टुकड़े और कर लेते हैं, होते हैं तो इसके टुकड़े और कर लें, चल बाद में कर लेंगे। फॉर Maxima और Minima के लिए इसको जीरो रख लेते हैं। फॉर Maxima, Maxima और Minima के लिए क्या करेंगे, ds बाई डी एक्स को जीरो के इक्वल रख लेंगे। ठीक है, क्या कर लेंगे, जीरो के इक्वल रख लेंगे। क्लियर भाई, करो तो, तो यहां से क्या हो जाएगा, minus three x square plus twenty six x minus forty eight is equal to zero. Clear है। अब हमने क्या करना है, इसके फैक्टर कर लो भाई। तो <clears throat> पहले तो कुछ कम हो रहा है तो कम कर लें यहाँ पे, लेकिन कम तो कुछ नजर होता नहीं आ रहा, तीन से डिवाइड नहीं होगा, ये ट्वेंटी सिक्स नहीं होगा, है ना। तो क्या करेंगे अब देखो, ऐसे फैक्टर करो अब इसके, ये माइनस से पहले तो माइनस से मल्टीप्लाई कर लो आप, तो यहाँ क्या हो जाएगा three x square minus twenty six x और minus minus plus forty eight is equal to zero. ठीक है, अब हमने यहाँ से x की वैल्यूज निकालनी है। तो देखो यहाँ पे जरूरी नहीं कि आपके इसके फैक्टर हो जाएं, तो आप एक काम करें, इसको आप किससे कर लें, बाय क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। आप पढ़ के आ रहे हैं x is equal to minus b plus minus under root of b square minus four a c upon two a, formula पढ़ा है ना आपने, टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। तो यहाँ जब रूट निकालते थे आप तो x की वैल्यू निकालनी है अब हमने यहाँ से, तो यहाँ से क्या हो जाएगा भैया आपका <clears throat> थ्री एक्स, ये फॉर्मूला लगा रहा हूं मैं, ठीक है ना। तो इसको मैं क्या लिख देता हूं यहाँ, <clears throat> ये फॉर्मूला लिखा है माइनस बी, बी का काम ये कर रहा है माइनस ट्वेंटी सिक्स, तो यहाँ प्लस का ट्वेंटी सिक्स हो गया, plus minus under root of b square minus four a c. देखो <clears throat> ये किसकी x की वैल्यू दे देगा ना, यहाँ से ये x की वैल्यू आ जाएगी यहाँ से, x इज इक्वल टू, ठीक है। तो यहां से ये plus minus b square, b square मतलब माइनस ट्वेंटी सिक्स का होल स्क्वायर minus four A C, four A कितना है, ए है थ्री, सी कितना है forty eight, upon two A, upon two A, A कितना है अपना थ्री, ठीक है भाई। अब इसको सिंप्लीफाई कर दें आप, तो यहां से कितना आ गया ट्वेंटी सिक्स प्लस माइनस, यहां पे देखो तो क्या आ जाएगा भाई आपका, यहां पे करें तो छब्बीस छब्बीस होता है छह सौ छिहत्तर, ठीक है, माइनस चार तीन बारह और बारह को अड़तालीस से कर लेंगे मल्टीप्लाई तो बारह अठी छियानवे, नौ बारह चौक अड़तालीस और नौ कितना हो गया सत्तावन, पांच सौ छिहत्तर ये आ गया। अपॉन में नीचे चल रहा है सिक्स, अब इसको ट्वेंटी सिक्स प्लस माइनस छह सौ पिचहत्तर में से अगर अपना ये जाएगा पांच सौ छिहत्तर है ना, तो कितना आ जाएगा पंद्रह नौ, ये यहां से सोलह बनेगा तो ये नौ आ जाएगा, नाइन्टी नाइन आएगा, कितना आएगा ये ninety nine, under root ninety nine upon six, ठीक है भाई। ये देखें कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो गई अपने से, बारह अठी छियानवे अरे नाइन और बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और नौ सत्तावन, तो ये तो ठीक है। और छब्बीस छब्बीस छह सौ छिहत्तर है भाई, ये गड़बड़ हो रही है, यहाँ छह सौ पिछहत्तर लिख लिया हमने, छह सौ छिहत्तर में से आप सब्ट्रैक्ट करें तो ये जीरो आएगा और यहाँ जीरो और यहाँ वन, तो पूरा हंड्रेड बनेगा। यहाँ कितना बनेगा हंड्रेड, तो हंड्रेड का ये कितना हो जाएगा टेन आ जाएगा, twenty six plus minus ten by six. कहने का मतलब x की वैल्यू एक तो थर्टी सिक्स बाई सिक्स आ गई और एक, एक x क्या आ जाएगा आपका, आपका सिक्सटीन बाई सिक्स आएगा। तो छह से छह छिंग छत्तीस और यहाँ से दो तीन छह और दो से आठ, आठ बटे तीन, ये कितना आ गया x की वैल्यू छह आ गई और आठ बटे तीन आ गई। अब एक बात देखो आप, हमारे पास दो वैल्यू आ गई x की, क्लियर है। अब हमें यहाँ पे देखें तो अगर मैंने छह लिया तो वन पार्ट छह हो गया, तो दूसरा पार्ट अगर मैं देखूं तो फोर माइनस सिक्स होगा, तो क्या होगा नेगेटिव में नंबर आएगा। लेकिन इसने क्या बोला है यहाँ, यहाँ देखो आप पॉजिटिव नंबर होने चाहिए, चार को ऐसे डिवाइड करना है कि दोनों पॉजिटिव नंबर होने चाहिए। तो अगर आपने छह को ले लिया एक्स तो ये तो एक नंबर तो ठीक है, लेकिन दूसरा तो नेगेटिव देगा कि नहीं, तो इसलिए हम नेगेटिव नहीं ले सकते। इसको क्या करेंगे रिजेक्ट कर देंगे, इसको क्या करेंगे रिजेक्ट, रिजेक्ट, ठीक है। क्यों करेंगे, क्योंकि हमें चार को डिवाइड करना है, किसको डिवाइड करना है, चार को डिवाइड करना है। तो आप लिख सकते हैं यहाँ पे कि इसको रिजेक्ट किया क्योंकि <clears throat> फोर जो है वो अपना क्या है यहाँ पे भाई, जो छह है वो चार से बड़ा जा रहा है, छह है वो चार से बड़ा है, इसलिए हमने इसको रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे बात करें x की एट बाई थ्री, तो अब इसको आगे प्रोसीड करेंगे, आगे प्रोसीड करेंगे तो उसके लिए क्या करें हम, अब देखो सिंगल डेरिवेटिव मेथड भी आप अपना सकते हैं और फर्स्ट डेरिवेटिव मतलब सेकंड डेरिवेटिव भी, फर्स्ट डेरिवेटिव भी और सेकंड डेरिवेटिव। तो आप अगर सेकंड से करें तो डी स्क्वायर एस, भाई हमें मिनिमम भी तो होना चाहिए ना, ये अब x एट बाई थ्री पे minimum भी तो होना चाहिए ना भाई, एक पार्ट आपका एट बाई थ्री आ गया, लेकिन ये minimum है या नहीं वो तो अपने को चेक करना है ना, क्लियर करना है। तो यहाँ पे d square s upon d x square कर दें, करो अब आप यहाँ पे करें तो ये कितना आ जाएगा, माइनस का सिक्स एक्स आएगा प्लस का ट्वेंटी सिक्स देगा, ठीक है। अब आपको चेक कर देना है d square s upon d x square at किस पे, x is equal to eight by three पे करो चेक, तो minus six into eight by three plus twenty six, तो तीन से तीन दूनी छह, माइनस का सोलह, ये प्लस का दस आया, यहां से कितना आया प्लस का दस, जो कि बड़ा है जीरो से, और बड़ा है जीरो से तो आप क्या बोलेंगे, देयरफॉर, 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 अब ये जीरो से बड़ा है इसका मतलब एस, एस जो है वो क्या हुआ अपना minimum हुआ भाई, ग्रेटर देन जीरो का मतलब, और ये किस क्या है greater than zero, S, S मतलब सम minimum हुआ है ना। देयरफॉर, देयरफॉर सम क्या है, इज minimum, ठीक है, सम क्या है, minimum है, ठीक है, सम इज minimum. और अगर हमें अब पार्ट बताने हैं, देयरफॉर वन पार्ट, वन पार्ट जो है वो क्या हो गया, अब हमें ये और बताने हैं क्या क्या पार्ट है, तो एट बाई थ्री हो गया, और दूसरा part and other, other part is equal to, other part क्या हो जाएगा, फोर में से हम एट बाई थ्री को सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो थ्री एलसीएम लेंगे तो ट्वेल्व माइनस एट यानी कि फोर बाई थ्री आ जाएगा अदर पार्ट, ठीक है भाई। ये था आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, आप नोट डाउन कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब इसका नेक्स्ट देखें भाई question number four, find two positive numbers, हमें दो पॉजिटिव नंबर फाइंड आउट करने हैं, x और y। इसने दे दिया x और y है, तो हमें यहां लेट करने की जरूरत नहीं है। सच दैट, और ये इस प्रकार होने चाहिए कि देयर सम, कि उनका सम जो है वो क्या है 35 है, यानी कि नंबर्स का सम जो है वो अपने को दे रखा है x प्लस वाई, नंबर्स का सम क्या है 35 है, तो हमने लिख लिया, ठीक है ना। हमें दो पॉजिटिव नंबर x और y निकालने हैं और इस प्रकार निकालने हैं, कंडीशन क्या दी है कि वो क्या कैसे होने चाहिए कि उनका सम 35 होना चाहिए, तो x plus y is equal to thirty five हमने लिख लिया। एंड product, product जो है p, वो क्या है अपना x स्क्वायर y की पावर फाइव इज maximum, वो क्या होना चाहिए, product maximum होना चाहिए। तो हमें product को आगे प्रोसीड करना है, ठीक है। ये बात आपने देख लेनी है कि क्या आपको गिवन है, ठीक है, और क्या आपके वेरिएबल रहेंगे। तो यहाँ x और y दोनों वेरिएबल हैं। अब यहाँ पे आपकी मर्जी रहेगी, चाहे आप इसको x में बनाएं चाहे आप y में बनाएं, आप किसी में भी बना सकते हैं भाई। ऐसा फिक्स नहीं होता कि आपको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करना है, नहीं, आपको वेरिएबल, आपको ये देख लेना है कि वेरिएबल क्या क्या है। यहाँ x और y है तो आपकी मर्जी रहेगी, आप इस इक्वेशन को हमें आगे प्रोसीड करना है तो आप देखेंगे कि इसको x के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करें तो आप x में बनाएंगे, अगर y के रिस्पेक्ट में करोगे तो पूरी इक्वेशन को इसको y के रूप में बनाएंगे। कहां से ले आएंगे, यहां से आप वैल्यू फाइंड आउट कर लेंगे, एक वेरिएबल की दूसरे वेरिएबल में रख दो बस, मतलब इसमें रख दो और इसको आगे प्रोसीड करो, जिसमें रखोगे उसी के रिस्पेक्ट में अब आप फिर आपको डिफरेंशिएट करना है। क्लियर होनी चाहिए ये बात, ऐसा नहीं है कि फिक्स होता है कि एक्स ही बनाना होता है, ठीक है। ये देखना है कि वेरिएबल और product को मैक्सिमम करना है तो product को आगे लेके चलेंगे हम, ठीक है। तो यहां पे <clears throat> अगर देखें, अगर मुझे x के रूप में बनाना है तो मैं यहां से y की वैल्यू निकाल लेता हूं, क्या हो जाएगी, 35 माइनस एक्स हो जाएगी। तो ये वैल्यू मैं अब यहां रख लेता हूं, ठीक है, पूरा x के रूप में बन जाएगा। आप चाहे तो वो y के रूप में भी बना सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। तो product x square into y, y क्या है, 35 माइनस एक्स, इसकी होल पावर 5। क्लियर भाई। अब हमें इसको क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू x, पूरा x में बना लिया तो dp by d x is equal to u into v से करें, ये एज it is, इसका डिफरेंशिएशन तो 5 आगे आ जाएगा और 35 माइनस एक्स की होल पावर कितनी बढ़ जाएगी यहाँ 4, ये पावर का हुआ है डिफरेंशिएशन। अब अंदर का करें इसका 0 और माइनस एक्स का क्या आ जाएगा माइनस वन प्लस, अब की बार ये पूरा as it is 35 minus x की whole power 5 as it is और इसका डिफरेंशिएशन क्या आ जाएगा 2x। क्लियर है, u इंटू we आप पढ़ के आ रहे हैं सेवन चैप्टर में, अगर आपको क्लियर नहीं है तो वो आप जरूर करें, क्योंकि हम एप्लीकेशंस पढ़ रहे हैं तो डिफरेंशिएशन तो आपको आना चाहिए भाई। अब यहाँ पे देखें तो यहाँ क्या हो जाएगा, माइनस का five minus five x square into thirty five minus x की होल पावर 4 और यहाँ पे plus two x into thirty five minus x की होल पावर 5। अब जो कुछ कॉमन आ रहा है उसको कॉमन निकाल ले पहले। सबसे पहला काम क्या होता है, यहाँ पे ऐसे आने के बाद कॉमन आ रहा है उसको कॉमन निकाल ले ताकि हल्का हो अपना काम, है ना, क्योंकि हमें आगे चल के इसको जीरो के इक्वल रखना है Maxima Minima के लिए, हमें तो एक्स की वैल्यू चाहिए ना। अब यहाँ पे देखें तो एक्स कॉमन आ रहा है दोनों में है, 35 माइनस एक्स की कितनी पावर कॉमन है, 4 पावर कॉमन है, तो यहाँ क्या बच जाएगा, यहां से देखें तो यहां से माइनस फाइव एक्स बच गया है, देखो माइनस फाइव और एक्स बच गया है, ये तो बाहर आ गया, प्लस यहां से बच गया एक्स बाहर आ गया तो 2 और यहां से 35 माइनस एक्स बच गया है, यहां पावर 4 बाहर आ गई, 5 थी ना तो एक तो बच गई। क्लियर भाई। अब अंदर मल्टीप्लाई कर दो इसको, तो यहां से x 35 माइनस एक्स, यहां क्या चल रहा है minus five x plus seventy minus two x, तो ये क्या बन गया अपना x 35 माइनस एक्स और यहां बन गया 70 माइनस सेवन एक्स। क्लियर है, ठीक है भाई। तो अब फॉर Maxima और Minima के लिए इसको जीरो रखते हैं, फॉर Maxima और Minima, Maxima और Minima के लिए क्या कर दें, इसको जीरो के इक्वल रखो, dp by d x is equal to zero रखो भाई। तो यहाँ क्या है अपना x, x into thirty five minus x और seventy minus seven x is equal to zero. तो यहां से x की वैल्यू क्या आएगी, एक तो जीरो आएगी, एक थर्टी फाइव आ जाएगी यहां से, और यहां से कितनी आएगी आपकी टेन आ जाएगी। x की वैल्यू कितनी आ जाएगी टेन। तो हम क्या कर देंगे, x यहां पे देखो जीरो और थर्टी फाइव, जीरो अगर देखें तो ये product को जीरो बना देगा। जैसे पहले भी मैंने ऐसा क्वेश्चन बताया आपको कि यहाँ पे वैल्यू देखो ना जीरो आ रही है तो जीरो product जीरो ही बना देगा, और थर्टी फाइव देखो तो थर्टी फाइव माइनस थर्टी फाइव ये भी product को जीरो ही बना देगा। तो इन दोनों को क्या कर देंगे हम, रिजेक्ट। तो यहाँ पे क्या बोलेंगे, therefore x is equal to zero और थर्टी फाइव क्या कर देंगे हम, रिजेक्ट कर देंगे, रिजेक्ट because, because product जो है, product, product will, will not be zero, will not be zero, product zero नहीं होगा, है ना, product जीरो नहीं होगा, हमें इनको रिजेक्ट करना है, product ही जीरो हो जाएगा नहीं तो। अब यहाँ पे x क्या है अपना टेन है, तो टेन पे at x is equal to ten पे हम क्या कर लेंगे, अब हमें दोबारा डिफरेंस, या दो तरीके हैं, या तो फर्स्ट डेरिवेटिव मेथड लगाएं या सेकंड डेरिवेटिव। फर्स्ट लगाएंगे तो ज्यादा इजी है इसमें, अगर सेकंड लगा दिया तो टेन पे d square p upon d x square करेंगे तो अब इसको दोबारा डिफरेंशिएट करोगे तो ज्यादा दिक्कत आएगी। तो जो इजी लगे आपको वो लगा लेना है बस, आपको दोनों मेथड आने चाहिए। तो at x is equal to हम किस पे चेक कर रहे हैं यहाँ, टेन पे, तो टेन पे चेक कर रहे हैं तो आप टेन के स्लाइटली इधर यानी कि डीपी बाई डी एक्स को देखेंगे, ठीक है, कि पॉजिटिव है नेगेटिव, और स्लाइटली इधर देखेंगे डीपी बाई डी एक्स, टेन के इधर और टेन के इधर, ठीक है, टेन से स्लाइटली इधर देखें। मान लो मैंने ले लिया ये नाइन पॉइंट फाइव ले लिया या नाइन ले लिया, बहुत ज्यादा इधर नहीं लेना है, ठीक है। मान लो मैंने नाइन ले लिया तो देखो भाई ओवरऑल वैल्यू पॉजिटिव आती है नेगेटिव, इसको डीपी बाई डी एक्स को, क्योंकि जो साइन चेंज होगा यहां से यहां वो उससे ये चेक कर पाएंगे हम कि ये Maxima हुआ या Minima हुआ, है ना। तो यहाँ पे अगर मान लो मैंने नाइन लिया तो ये पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव रहेगा, और ये नौ सात तिरसठ तो ये भी पॉजिटिव रहेगा। तो यहां से क्या हुआ, ये ये पॉजिटिव हुआ, और यहां से अगर टेन से ऊपर ले ले, मान लो इलेवन ले लिया, तो यहां देखो ग्यारह सात सतहत्तर ये नेगेटिव बना देगा, यहां पॉजिटिव रहेगा, यहां पॉजिटिव, लेकिन ओवरऑल पॉजिटिव नेगेटिव और पॉजिटिव पूरा क्या आया, नेगेटिव आया ना, मल्टीप्लाई होके क्या आया, नेगेटिव। तो यहां साइन चेंज कैसे हुआ, पॉजिटिव से नेगेटिव, तो यहां बोलेंगे since, since at x is equal to ten पे sine, since sine of, sine of dp by dx, dp by dx changes from, changes from positive to negative, positive to negative, therefore, therefore, therefore positive से नेगेटिव हुआ तो p, p, p का हुआ ना, p का मतलब product, product क्या होगा, product, product will be maximum, will be maximum, will be maximum. अब देखें भाई यहां पे हमने निकालना क्या था, हमें वो नंबर भी चाहिए, दोनों नंबर है ना, पॉजिटिव नंबर एक्स और वाई की वैल्यू भी चाहिए। तो यहां से देयरफॉर आप बोलेंगे नंबर क्या आ गए, नंबर्स, नंबर्स आर, नंबर्स आर, तो नंबर्स क्या आ गए, एक्स की वैल्यू 10, तो एक तो 10 आ गया और दूसरा कितना आ गया अपना नंबर, एक 10 आ गया तो दूसरा 35 माइनस 10 कर दो, 35 माइनस 10, इसका मतलब ये कितना आ गया 10 और ये कितना आ गया यहां से 25। नंबर्स क्या आ गए 10 और 25। ये था आपका क्वेश्चन नंबर 4, आप नोट डाउन कर लेंगे स्टूडेंट्स। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 5 देखते हैं भाई। AP and BQ are two vertical poles. AP और BQ क्या है, दो वर्टिकल पोल्स हैं। वर्टिकल का मतलब ऐसे, ठीक है, और हॉरिजॉन्टल क्या होता है, ये होता है, है ना। At the points A and B respectively, A point पे एपी पोल है और बी पॉइंट पे क्या है, BQ पोल है। आगे पढ़ते हैं, if AP is equal to 16 meter और BQ is equal to 22 meter और AB 20 मीटर, इसका मतलब एक पोल मान लिया कहीं यहां है ए, और कौन कौन से पोल थे, एपी था और एक क्या था BQ, BQ, ये BQ, ठीक है। अब यहां पे देखें तो इसने देखो जिस अकॉर्डिंग बोला है उसी अकॉर्डिंग हम इसको सेट कर लेंगे। इसने बोला ना ए बी 20 मीटर है, इसलिए ही तो मैंने ये पोल एक यहां एक यहां किया, क्योंकि मुझे पता है ए और बी के बीच का गैप इसने कितना दे रखा है 20 मीटर, ये पूरा है 20 मीटर, ठीक है ना, पूरा कितना है अपना 20 मीटर। इसको लिखेंगे आगे, आगे कहता है <clears throat> चलो मैं कर लेता हूं यहां से यहां तक का, ऐसे करके लिख देता हूं 20 मीटर है। इसने ये भी बोला है कि एपी 16 है और बी क्यू 22 है। एपी 16 है, इसका मतलब ये छोटा पोल है, थोड़ा सा कम कर लें, ठीक है। एपी 16 मीटर, यहां 16 मीटर लिख दें, और बी क्यू, बी क्यू कितना है 22, तो इसको बड़ा रख लेते हैं, ठीक है ना, मतलब जैसे बोल रहा है उसी अकॉर्डिंग हम इसका फिगर बना रहे हैं। आगे कहता है देन, देन क्या करना है, find the distance of a point R on A B. हमें क्या करना है, डिस्टेंस फाइंड आउट करनी है, किसकी, कोई पॉइंट और है आर नाम का, किस पे, ऑन ए बी, ए बी पे है वो आर, ठीक है। फ्रॉम द पॉइंट ए, कहां से, ए से है वो, ए से आर, मतलब ए बी पे कोई पॉइंट आर ले लेता हूं, मान लो मैंने ये आर ले लिया, ठीक है, आर ले लिया। इसका कहता है कि ये आपने इसकी डिस्टेंस बतानी है, किसकी डिस्टेंस बतानी है, distance of a point R, R from the point A, A से डिस्टेंस बतानी है, यानी कि ए आर बताना है आपने, क्या बताना है, ए आर, ये फाइंड आउट करना है आपने, ठीक है। Such that R P square plus R Q square, R P square कहां है भैया, ये आर पी, आर पी इसका मतलब इसको इससे मिला दें तो देखो अगर आप ये पोल है, वर्टिकल पोल है, तो ये 90 डिग्री का एंगल है, पाइथागोरस थ्योरम लगेगी यहाँ पे, तो आर पी का स्क्वायर आ जाएगा ना अपने पास, आर पी को मिला दिया हमने, plus R Q square is minimum, तो आर क्यू मतलब इन दोनों को मिलाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहां से भी ये पाइथागोरस इस पे लग जाएगी, ये ट्रायंगल बन गई है कि ये बन गई, क्लियर है भाई। तो हमें करना क्या है, हमें ये डिस्टेंस बतानी है और ये डिस्टेंस जो है वो इस प्रकार होनी चाहिए कि आरपी का स्क्वायर और आर क्यू का स्क्वायर, इन दोनों का आरपी का स्क्वायर और आर क्यू का स्क्वायर करें तो वो क्या है, minimum आए। मतलब ये आर ही, मतलब ऐसा सेट कर दो आप कि यहां हो, यहां हो, यहां हो, कहां हो आर, ताकि क्या हो, इनका जो स्क्वायर का सम है ना वो minimum है। कौन सा, आरपी का, आर पी का और आर क्यू का स्क्वायर का, ठीक है। और हमने फाइंड आउट साथ में क्या भी कर देना है, डिस्टेंस भी फाइंड आउट करनी है, कौन सी, पॉइंट आर की, कहां से, जो आर जो कि ए बी पे है, कहां से, ए पॉइंट से, ए पॉइंट यानी ए आर बताना है हमने, ए आर बताना है। तो ए आर बताना है, मैंने लेट कर लिया कि ये देखो जब पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे हम तो यहां पे अपने पास पी आर और आर क्यू जो है उनको तो स्क्वायर का सम हम निकालेंगे, दो साइड अपने पास ये और ये तो हम लिख सकते हैं ना। मुझे ये पता है टोटल ट्वेंटी है, मैंने मान लिया कि ये लेट कर लूं कि ये x है, तो ये कितनी बच गई, अगर आर बी की बात करूं तो ये ट्वेंटी माइनस एक्स बच गई। क्लियर है भाई, क्लियर है। अब आगे देखो हमें क्या करना है, यहाँ पे अपने को गिवन है क्या क्या, ये ट्रायंगल जो है आप इनमें हमें दिया है कि ये R P square R R P square plus R Q square वो minimum है, इसको minimum दिखाना है। मान लो मैंने इसको सम से रिप्रेजेंट कर लिया, एस, एस से नाम ले लिया इसको, ठीक है, क्लियर है, एस से डिनोट कर लिया मैंने इसको। और अब इसको आर पी स्क्वायर और आर क्यू स्क्वायर की वैल्यू चाहिए भाई, हमें इसको आगे प्रोसीड करना है, है ना। तो यानी कि आर क्यू की और आर पी की वैल्यू यहां लाके देंगे, तो यहां वैल्यू कहां से आएगी, आर पी की अगर हम बात करें तो आर पी, देखो आर पी ये ट्रायंगल ये है, अब पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे तो आर पी का स्क्वायर जो है वो इक्वल होगा sixteen square plus x square के, होगा कि नहीं बताओ भाई। ये जो है पी आर का square is equal to sixteen square plus x square होगा कि नहीं, तो पी आर स्क्वायर की जगह ही तो रखा है आर पी स्क्वायर की जगह, plus R Q square, R Q square ये रहा, ये आर क्यू की ये रही वैल्यू, मतलब इसका निकालेंगे इसकी वैल्यू तो क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू का स्क्वायर प्लस ट्वेंटी माइनस एक्स का होल स्क्वायर हो गया भाई, क्लियर है। अब हमने इसको क्या करना है, डिफरेंशिएट करना है x के रिस्पेक्ट में, यहां तो एक ही वेरिएबल है x है ना, तो करेंगे x के रिस्पेक्ट में करो तो, और इसको फाइनली हमें एक तो minimum दिखाना है और x की वैल्यू ये भी बतानी है हमने, है ना, ए आर।
तो करें भाई थोड़ा सा इसको हम आ, क्या करें, यहीं पे डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, है ना, क्योंकि अगर कैलकुलेशन करेंगे फिर करेंगे तो ज्यादा बेहतर वो हो जाएगा। यहीं पे इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, उससे क्या हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया, कांस्टेंट है, तो हमें इसको मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी, ये टू एक्स हो जाएगा, यहां से ये जीरो और यहां से टू आगे ट्वेंटी माइनस एक्स और यहाँ पावर वन, अंदर का करेंगे जीरो और ये क्या आएगा माइनस वन, तो यहां से क्या आ गया two x minus two into twenty minus x, ठीक है। तो इस यहां से टू एक्स माइनस चालीस और माइनस माइनस प्लस का टू एक्स हो गया, यानी कि फोर एक्स माइनस फोर्टी हो गया भाई, क्लियर है। अब फॉर Maxima और Minima के लिए, फॉर Maxima, Maxima और Minima के लिए, Minima के लिए क्या कर देंगे, D S upon D x को जीरो रखेंगे, रखो आप जीरो, तो four x minus forty is equal to zero, तो x कितना आ गया यहां से टेन आ गया भाई, x कितना आ गया टेन आ गया। अब हमें ये टेन तो आ गया, लेकिन हमें ये तो दिखाना है कि ये क्या है, minimum है, क्या है, minimum है, ये, ये जो सम है minimum, तो minimum दिखाना है। तो हम क्या कर लेंगे, अब एक बार डिफरेंशिएट आप कर चुके हैं इसको, ये रहा, अब इसको दोबारा डिफरेंशिएट कर दो, या फिर आप फर्स्ट डेरिवेटिव मेथड से भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी रहेगी। तो d square S upon d x square is equal to, is equal to करो four x minus forty, four x का फोर आ जाएगा, फोर्टी का जीरो। अब यहाँ पे तो x दस रखने की जरूरत ही नहीं पड़ी, यहाँ x बचा ही नहीं तो दस कहाँ रखें, तो यानी कि ये ग्रेटर देन जीरो है ना, तो ये क्या हुआ, देयरफॉर यहाँ पे आप लिख सकते हैं देयरफॉर ये R P square plus R Q square जो है ना वो क्या है, इज minimum, minimum है, minimum है। कब, व्हेन, जब आपकी x की वैल्यू दस है तब है ये minimum, जब आप x की वैल्यू दस है तब इनके स्क्वायर का सम minimum है। क्लियर है। और हमने ये भी बताना था, क्या बताना था हमने, हमने डिस्टेंस फाइंड आउट करनी थी आर की, कहां कहां से, ए पॉइंट से, तो यही आ गई, आ x को ही तो मान रखा है ना हमने, तो आप लिखेंगे therefore, therefore distance of, distance of a point R, a point R on A B, on A B, A B पे है, from the point A, from the point, point A is equal to ten, और ये यूनिट मीटर में है तो मीटर। क्लियर है भाई। ये था आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, आप नोट डाउन कर लेंगे स्टूडेंट्स। और अगर आपको वीडियो समझ आ रही है तो प्लीज आप हमारी मेहनत को देख के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ज्यादा से ज्यादा हमें सपोर्ट करें। Thanks for watching my videos.